दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि facebook account को डिलीट कैसे किया जाता है। हाँ जी दोस्तों, अगर आप लोगों का जो भी facebook account होता है उसको कोई हैक कर लेता है या कोई भी प्रॉब्लम्स आ जाती है उसमें हमको उसको डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। Then इसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर एक बारी क्लिक कर देना है। ये कॉर्नर में आपको सबसे लास्ट में दिखाई दे रहा है, इस पर ही आपको एक बारी क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेटिंग एंड प्राइवेसी, सिंपली इसी पे एक बारी क्लिक कर देना है। अब जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर एक बारी क्लिक कर देना है। अब जैसे ही फ्रेंड्स आप इतना काम करते हो, आपको सबसे फर्स्ट में एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा पर्सनल एंड अकाउंट इंफॉर्मेशन, आपको सिंपली इसी पे एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हो तो सबसे लास्ट में आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है अकाउंट ओवरशिप एंड कंट्रोल, ये आपको लास्ट में दिखाई दे रहा है, इसी पे एक बार आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इतना करने के बाद आपके सामने दो ऑप्शन से दिखाई दे रहे होंगे, इसमें आपको पहले वाले पे टच नहीं करना है। दूसरा वाला आपको दिखाई दे रहा है डीएक्टिवेशन एंड डिलेक्शन, तो इसी पे आपको एक बार ही क्लिक कर देना। इसमें साफ साफ दिखाई भी दे रहा है टेम्परेरीली डीएक्टिवेट और परमानेंटली डिलीट your account. अगर आप लोग अपने अकाउंट को जो है टेम्परेरी बंद करना चाहते हो तो आप फिर बाद में उसको ओपन कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे परमानेंटली डिलीट कर दोगे आप लोग तो उसको ओपन नहीं कर पाओगे। तो सिंपली आपको इसी ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर देना है। Then इसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो डीएक्टिवेट अकाउंट। दोस्तों अगर आप लोग पहले वाले ऑप्शन पे इस पर क्लिक कर देते हो डीएक्टिवेट अकाउंट पर, तो आपका अकाउंट जो है वो पंद्रह से बीस दिन के लिए डिसेबल हो जाएगा। इसको बाद में फेसबुक की तरफ से ओपन कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आप लोग नीचे वाले ऑप्शन पे यानी कि डिलीट अकाउंट वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक कर देते हो तो ये आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को देख लेना है कि आपको जो करना है वो आप लोग यहाँ से कर सकते हो, लेकिन फिलहाल मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ परमानेंटली डिलीट। तो मैं दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। इसको करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कंटिन्यूस टू अकाउंट डिलेक्शन, तो इस पर एक बारी क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि I spend too much time on Facebook, second number पे दिखाई दे रहा है I have a privacy concern, तीसरे नंबर पे ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। इनमें से कोई सा भी एक आपको ऑप्शन यहाँ से चूज़ कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ my account was hacked, तो इस पर एक बारी मैंने क्लिक कर दिया। Then इसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो प्रोटेक्टिंग your account, ये इसको आप चाहो तो रीड कर सकते हो, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। Then इतना करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कंटिन्यूटी अकाउंट डिलेक्शन, यहाँ पे आप लोग एक बार ही क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लोग इतना काम करते हो तो आपके सामने ये पूरा डैशबोर्ड यहाँ पे खुलकर आ जाएगा। इसको आप लोगों को एक बार ही नीचे स्क्रॉल कर देना है। Then इतना करने के बाद आप लोग यहाँ पे नीचे देख सकते हो डिलीट अकाउंट, ये वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर सिंपली एक बार ही टच कर देना है।
अब जैसे ही आप लोग इस पर टच करते हो then यहाँ पे आपको जो भी आपका जो पासवर्ड होता है फेसबुक का, जब भी आपने फेसबुक अकाउंट क्रिएट किया है उस टाइम पे जो पासवर्ड क्रिएट किया था उस पासवर्ड को यहाँ पे डाल देना है। दोस्तों जैसे ही आप लोग यहाँ पे पासवर्ड डालते हो, कंटिन्यूस पे क्लिक करते हो तो आपका जो अकाउंट है वो परमानेंटली डिलीट हो जाता है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ।